सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study City को और वीडियो की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है। आज हम करने वाले हरियाणा में सबसे बड़ा और सबसे छोटा चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाले आज। तो यहाँ से बिना किसी देरी के करते हैं शुरू। हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सबसे ऊंची चोटी हरियाणा की क्रोह चोटी कहाँ पर है? पंचकुला के मोरनी में। इसकी ऊंचाई कितनी है? 1514 मीटर, ठीक है, 1514 मीटर इसकी ऊंचाई है। ये हरियाणा की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो कौन सा है? ये हो जाएगा यमुनानगर, ठीक है। अगर प्रॉपर पूछा जाए तो यमुनानगर के छछरौली, ठीक है, छछरौली, यमुनानगर के छछरौली में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। इसको हरियाणा का, ठीक है, छछरौली को हरियाणा का चेरापूंजी कहा जाता है, क्योंकि सबसे अधिक वर्षा होने के कारण। तो सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है? यमुनानगर में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट हमारा है, हरियाणा की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी हरियाणा की सबसे लंबी नदी? यह है यमुना, ठीक है। और बारामासी नदी भी है यमुना, हमेशा बहने वाली नदी है यमुना एकमात्र। और इसकी जो लंबाई है वो है 320 किलोमीटर, ठीक है, 320 किलोमीटर। ये इसका जो स्थान है यमुना नगर से एंट्री करती है और फरीदाबाद से ये यूपी के अंदर निकल जाती है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा का कौन सा सबसे बड़ा जिला है? ठीक है, तो हरियाणा का सबसे बड़ा जिला कौन सा है क्षेत्रफल की दृष्टि से? देखो, पहले भिवानी हुआ करता था, अब फिलहाल सिरसा है सबसे बड़ा जिला, ठीक है। सबसे बड़ा जिला कौन सा फिलहाल वर्तमान में? सिरसा। नेक्स्ट है, हरियाणा में सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला है पंचकुला, ठीक है, या फिर सघन वन क्षेत्र वाला जिला भी पूछ लिया जाता है अलग लैंग्वेज में, तो काफ़ी बार क्वेश्चन आता है ये। तो हरियाणा में सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला कौन सा हो जाएगा? पंचकुला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का सर्वाधिक सड़कों की लंबाई वाला जिला कौन सा है? तो हरियाणा में सर्वाधिक जो सड़कों की लंबाई है वो कहाँ पर है? वो भिवानी में, ठीक है। सबसे ज़्यादा सड़कें कहाँ पर है? भिवानी में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हरियाणा का सबसे अधिक चावल उगाने वाला जिला कौन सा है? तो सबसे अधिक चावल उगाने वाला जिला हो जाएगा यहाँ पर करनाल, ठीक है, करनाल हो जाएगा यहाँ पर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हरियाणा का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक जिला कौन सा है? तो हरियाणा का सबसे बड़ा गेहूं उत्पादक हो जाएगा ये सिरसा, ठीक है। सिरसा में सबसे ज़्यादा गेहूं पाया जाता है।
उगाया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हरियाणा का सर्वाधिक पशुओं वाला जिला कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा पशुओं वाला जिला तो आपको पता ही है कौन सा है, हिसार है। ठीक है, आपको पता है हिसार में ही पशुओं का फार्म है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हरियाणा का सबसे शिक्षित जिला। तो सबसे शिक्षित जिला जो है वो हो जाएगा गुरुग्राम। ठीक है, सबसे शिक्षित जिला है ये गुरुग्राम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हरियाणा का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो हरियाणा में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है रेवाड़ी जंक्शन। ठीक है, कौन सा है सबसे बड़ा जंक्शन? रेवाड़ी जंक्शन, और सबसे पुराना भी। ठीक है, सबसे बड़ा है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हरियाणा का सबसे गर्म जिला कौन सा है? तो हरियाणा का सबसे गर्म जिला है हिसार। ठीक है, सबसे गर्म जिला कौन सा है? हिसार। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र हो जाएगा भिवानी का लोहारू। लोहारू सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र है। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा विधानसभा क्षेत्र। तो सबसे बड़ा तो हमारा लोहारू हो गया था, सबसे छोटा हो जाएगा बलरामगढ़। बलरामगढ़ कहाँ पड़ता है? फरीदाबाद में पड़ता है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हरियाणा के किस जिले में सबसे ज़्यादा ग्राम न्यायालय स्थित है? तो सबसे ज़्यादा ग्राम न्यायालय कहाँ पर स्थित है? ये हो जाएगा आपका भिवानी। सबसे ज़्यादा ग्राम न्यायालय कहाँ पर स्थित है? भिवानी में स्थित है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? तो सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र कौन सा है? भिवानी महेंद्रगढ़। ठीक है, भिवानी महेंद्रगढ़ सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र है। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हरियाणा के किस जिले में सबसे ज़्यादा ग्राम सभा है? तो सबसे ज़्यादा ग्राम सभाएं कहाँ पर है? गुरुग्राम में है। ठीक है, सबसे ज़्यादा ग्राम सभाएं गुरुग्राम में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हरियाणा का सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पर देखो सबसे कम वन क्षेत्रफल, जिसके पास सबसे कम वन क्षेत्रफल है, ऐसा कौन सा जिला है जिसमें सबसे कम वन क्षेत्र है? तो वो हो जाएगा पलवल। ठीक है, सभी जिलों में सबसे ज़्यादा कम वन क्षेत्र है वो किसके पास है सबसे कम? वो है पलवल के पास में। ठीक है, एक क्वेश्चन मैं यहाँ से आपका क्लियर करता हूँ। अगर परसेंट के हिसाब से देखा जाए, ठीक है, परसेंट के हिसाब से देखा जाए, देखो एक पलवल है, छोटा सा है, यहाँ पर छोटा सा हिस्सा हो गया, ठीक है। एक फतेहाबाद है, ये बड़ा है, इसमें छोटा हिस्सा है, ठीक है। तो क्या होगा कि क्षेत्रफल में पूछा जाए, अब देखो ये बड़ा है, इसका क्षेत्रफल में ये, ये तो बहुत छोटी जगह है और इसके क्षेत्रफल में ये तो इतनी छोटी जगह है नहीं। तो ये अगर क्षेत्रफल में, अगर ये प्रतिशत में पूछा जाए आपसे, तो प्रतिशत में तो क्या हो जाएगा, फतेहाबाद, ठीक है। सबसे कम प्रतिशत वन क्षेत्रफल जो है वो फतेहाबाद के पास है, लेकिन सबसे कम, सबसे छोटा, ठीक है, सबसे छोटा जो क्षेत्रफल है वो किसके पास है, पलवल के पास। तो ये ध्यान रखें आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हरियाणा की सबसे छोटी नदी कौन सी है? तो हरियाणा की सबसे छोटी नदी है थापना नदी, ठीक है। हरियाणा की सबसे छोटी नदी कौन सी है? थापना नदी। ये शिवालिक की पहाड़ियों के नीचे तलहटी से निकलती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हरियाणा का सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा हो जाएगा? मेवात, ठीक है। सबसे कम साक्षरता वाला जिला है मेवात। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, हरियाणा का सबसे कम नगरों वाला जिला कौन सा है? तो सबसे कम नगर कहाँ पर है हरियाणा में? तो सबसे कम नगरों वाला जिला कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा फरीदाबाद, ठीक है। सबसे कम नगरों वाला जिला कौन सा हो जाएगा? फरीदाबाद। चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में सबसे कम प्रतिशत वन क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? देखो कम प्रतिशत आ गया ना, सबसे कम प्रतिशत, तो फतेहाबाद बहुत बड़ा जिला है, उसका परसेंट देखें तो बहुत छोटा है, ठीक है। तो ये जो परसेंट देखें उसका वन क्षेत्र का तो बहुत छोटा है, तो इसका आंसर आ जाएगा फतेहाबाद, ठीक है दोस्तों। आज की वीडियो यहीं तक थी। आई होप कि आपको पसंद आई होगी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।